हेलो दोस्तों, इस वीडियो बताने वाला हम लोग जो Render Setting के अंदर ये जो होता है रेंडर के आगे रेंडर मार्क्स में सेलेक्टेड ऑप्शन, इसका यूज़ कहाँ होता है और कैसे होता है और इसका हम लोग अपने काम के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। जैसे कि अगर समझ लो आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया, ठीक है, कोई प्रोजेक्ट बनाया और किसी क्लाइंट ने बोला कि मेरा ये से विंडो को आप चेंज कर दीजिए, बाकी सब चेंज ना कीजिए, यानी कि बाकी सब आपका सही है, आप बस विंडो के कलर को चेंज कर दीजिए या फिर आप ये पूरी बिल्डिंग के कलर को चेंज कर दीजिए, मगर ये सब आपका पूरा सब के सब सही है। तो उसमें क्या होता है कि इसमें आप बिल्डिंग का कलर चेंज करने जाते हो तो चेंज तो हो जाता है, बाकी तो मॉडल में फिर रेंडर करने के लिए आपको क्या करना होगा, या फिर आप क्या करते हो, कोई कोई क्या करता है कि हाँ चलो ये ऐसे रीज़न मार देता हूँ, फिर बाद में फोटोशॉप में मेरे को इसको एडिट करके वहाँ पर चिपका दूँगा, तो वो, वो एक सीन होता है। और या फिर कोई कोई क्या करता है, अभी रीज़न मेरे को फ़ोटोशॉप नहीं आता है, फिर मैं ये सब चिपकाना मेरे को आता ही नहीं है, तो मैं इसको कैसे करूँगा, तो इसलिए मेरे को पूरा रेंडर कर लेता हूँ। तो लोग पूरा रेंडर करते हैं, उसमें जाकर और टाइम वेस्ट हो जाता है, यानी कितना दस मिनट जाता है रेंडर करने, फिर से दस मिनट फिर से रेंडर करने में, किसी के पीसी तो और भी स्लो होता है, तो समझ लो और भी यानी कि एक घंटे में एक रेंडर हो रहा है, तो फिर से अगर कुछ चेंजेस आ गए फिर एक घंटे में फिर से पूरा रेंडर करो, ठीक, वो सीन हो जाती है। तो उसके लिए क्या है कि जो vray वालों ने एक नया अपडेट दिया है, नया अपडेट जो vray थ्री पॉइंट सिक्स ज़ीरो के बाद में आता है, सिक्स ज़ीरो के बाद वाले वर्जन में आता है, ठीक है, तो उसके अंदर आपको मिलता है। आपके पुराने टू पॉइंट ज़ीरो वाले वर्जन में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। आपके जो सिक्स ज़ीरो वाले यानी कि three point six, three point zero या फिर थ्री पॉइंट फोर के आगे के वर्जन में शायद से मिल सकता है, या थ्री पॉइंट ज़ीरो के ऊपर के वर्जन वाले vray में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, जो इधर पे आप देख सकते हो, ठीक है। इसके अंदर है रेंडर मार्क्स, रेंडर मार्क्स में है selected option, non option and texture option. ये बाकी ये सब का इतना यूज़ नहीं है, मेन तो ज़्यादा यूज़ है सिलेक्टेड वाले का, इसलिए मैं इसका ही बताऊंगा, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जैसे कि अगर समझ लो किसी क्लाइंट ने बोल दिया कि मेरे को ये पूरा बिल्डिंग का कलर चेंज कर दो, मगर ये आ, ये सब आपका सही है, यानी कि ये आपका ग्रास वगैरह ये सब सही है, ये कलर आपका सही है, आपका विंडो भी सही है, बस आपको बिल्डिंग का कलर आपको चेंज करके देना है, तो वो फिर आप कैसे करोगे? या फिर बिल्डिंग नहीं, चलो ये डोर का, डोर का कलर मेरे को वाइट करके दो, आ, फिर डोर के लिए आपको क्या करना होगा, फिर या फिर ऐसे रीज़न मारोगे, फिर उसको फोटोशॉप से चेंज करोगे, या फिर पूरा उसको रेंडर करना पड़ेगा, आ, वो सिर्फ बड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है। इसलिए उसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन हम लोग को मिलता है रेंडर सेलेक्टेड। तो इसका फ़ायदा क्या है आपको दिखा देता हूँ। मैंने इसको सिलेक्टेड पे मार्क करके रखा हूँ, मैं अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, बस मुझे इसका मतलब ये जो डोर है इसका जो मटेरियल है मेरे को चेंज करना है। मैं डोर का मटेरियल चेंज करता हूँ, जैसे कि यहाँ पर क्लिक करता हूँ, मैं अभी यहाँ पर यूज़ करता हूँ सिगर शेडर मटेरियल। ये सिगर शेडर मटेरियल आप भी यूज़ कर सकते हो, आप भी बाय कर सकते हो सिगर शेडर वेबसाइट से, या फिर आपको थोड़ा डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरे को इस वीडियो के नीचे आपको मेरा Whatsapp group का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो, वहाँ से आपको कुछ डिस्काउंट्स मिल सकते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो, इसको मुझे चेंज करना है, इसका जो वुडन है उसको मेरे को चेंज करना है। जैसे कि अगर मैं इसका वुडन कलर मैं चेंज कर देता हूँ, वुडन कलर, या फिर इसको वाइट ही कर देता हूँ, थोड़ा अलग कलर का। मैं इसको पहले पिक कर लेता हूँ, जो भी है इसमें कलर जो मैंने डाला हूँ पहले से, तो उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। ये है जो विंडो, ये उसका मटेरियल यहाँ पर मेरे को मिल गया, डन। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं एक नया विंडो मटेरियल ले लेता हूँ। विंडो मटेरियल, सॉरी विंडो नहीं, डोर है, सॉरी डोर, डोर का मटेरियल ले लेता हूँ। डोर जैसे कि मेरे को वाइट चाहिए थोड़ा, क्रीम कलर, ठीक है, क्रीम कलर चाहिए, तो cream colour, light bright, bright colour भी ले सकते हैं, एंड वाइट एंड अभी मेरे को क्या चाहिए इसको, इसके अंदर देखो ऑप्शन होता है एडिटर एंड सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट पे, अगर आपको करना है सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर सकते हो, मगर मैं बेस्ट रहेगा कि आप एडिटर में कर लो, वहाँ से आप एडिट कर सकते हो। तो इधर पे एडिटर में कर लिया, फिर एडिटर पे यहाँ पर इस बॉक्स में आ गया, इसको मैंने सेलेक्ट करके रखा था इसलिए यहाँ पर ये आ गया, डन। तो यहाँ पर आ जाने के बाद फिर आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पर आ जाने के बाद आपको बस इसको कॉपी कर लीजिए, जो आपका एग्जिस्टिंग मटेरियल है उसको आप रिप्लेस कर दीजिए। जैसे आपका ये पुराना मटेरियल इसके ऊपर, तो उसको रिप्लेस कर दीजिए। जो भी आपने यू बी डब्ल्यू मैपिंग की है उसके हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएगा। कीप डिस्कार्ड या फिर keep old material, old material नहीं चाहिए, ओल्ड मटेरियल को डिस्कार्ड यानी कि इरेज कर दो, नहीं चाहिए हमें ओल्ड मटेरियल। देखो जहाँ पर ये ओल्ड मटेरियल अप्लाई किया, देखिए यहाँ पर अप्लाई किया था, यहाँ पर अप्लाई किया था, वो दोनों चेंज हो गया। तो हम लोग ये दोनों को चेंज कर लेते हैं, इसको भी सिलेक्ट किया एंड इसको भी, दोनों ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या है ना कि बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स हो रहे हैं, तो इसलिए मैं एक ही ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करता हूँ जो है अपना ये डोर का कौन सा पार्ट सेलेक्ट हो रहा है, इतना सही, और भी सिलेक्ट कर लेते हैं, पूरा पूरा पार्ट हो जाना चाहिए जैसे सिलेक्ट, नहीं तो फिर अपना काम अच्छे से नहीं होगा, ठीक है। मैंने इसको सिलेक्ट किया, जिसके अंदर मेरे को रेंडर करना है उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, जिसके अंदर मैंने चेंजेस किया हो उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। फिर उसको सिलेक्ट करने के बाद फिर मैं चलता हूँ अपने रेंडर विंडो पे, रेंडर कैमरा एंगल। अभी देखो मैंने इसका जो मटेरियल है चेंज किया हूँ, डन। अभी मैंने इधर पे क्या करके रखा हूँ तो सेलेक्ट कर, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट मैं सेलेक्ट करके रखा हूँ सिर्फ वही रेंडर होगा और कुछ रेंडर होगा ही नहीं, और कुछ भी नहीं, ये भी नहीं रेंडर होगा, ये भी नहीं होगा, ना ही ये पूरा ये रेंडर होगा। सिर्फ मैं जो सेलेक्ट करके रखा हूँ जिस ऑब्जेक्ट को, यानी ये डोर को सेलेक्ट करके सिर्फ डोर को ही वो रेंडर करेगा, बाकी सब वही रहेंगे, ठीक है। अभी ये दिखाता हूँ मैं आपको एंड रेंडर। अभी आप सोचो उसको रेंडर कर, मगर जाके उधर पे उसको ब्लैंक मिला, कुछ नहीं मिला। अगर ये सबको रेंडर करने जाता काफ़ी रुक जाता है इधर पे रेंडर। जैसे कि देखो यहाँ पे विंडो डोर पे रेंडर करने की जगह पे वो थोड़ा स्टील हो गया कि ये उसको रेंडर करना है, इसकी वजह से वो रुक गया इधर पे। अब मैं पूरा रेंडर करने जाता हूँ, इसको भी रेंडर करता है, इसको भी रेंडर करता है। अभी ये इसको ही एक ही को रेंडर कर रहा है, इसलिए ये कुछ सेकंड्स में ये रेंडर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ये हमारा रेंडर आ चुका है यहाँ पर, यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो ये कितना ब्राउन था और ये कैसा है। अभी आपको कंपैरिजन भी दिखा देता हूँ क्योंकि मैंने इसको सेव करके रखा है इसका हिस्ट्री। तो अगर आपको जानना है कि ये हिस्ट्री को कैसे सेव करते हैं तो वो मैंने प्रीवियस वीडियो बनाया था इसके बारे में, रेंडर के बारे में, तो वो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो इसके प्रीवियस वीडियो को, हम लोग हिस्ट्री को ऐसे सेव करते हैं। तो मैं अभी यहाँ पर तो कंपेयर करके देखता हूँ। यहाँ पर ये देखिए, देखो अभी मैंने इसको ब्राउन किया, पहले ये ऐसा इस तरह था, ठीक है, में इतने चेंजेस हो गए, यानी कि जिसको मैंने सेलेक्ट किया सिर्फ वही रेंडर हुआ, बाकी ये सब रेंडर नहीं हुआ। इसलिए वहाँ पर आप इसको यूज़ कर समझ लो कहीं पे आपको विंडो को चेंज करना है, बाकी सब आपका सही है, आपको विंडो का कलर चेंज करना है तो उस जगह पे आपको यूज़ करना है तो उस जगह पे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं एक और चीज़ करके दिखाता हूँ, विंडो का कलर चेंज करके, यानी कि विंडो का थोड़ा इफेक्ट चेंज करके, तो उसके लिए भी मैं यूज़ करूँगा यहाँ पर अपने जो रेडीमेड मटेरियल्स है उसको यूज़ करूँगा, जो अपना है शुगर शेडर मटेरियल। तो इधर विंडो में हम लोग को मिल जाता है, हम लोग को कौन सा ग्लास चाहिए, किस टाइप का ग्लास चाहिए। जैसे इसमें ग्लास में है exterior ग्लास एंड थोड़ा सा प्लेट वाला ग्लास, थोड़ा सा फ्रॉस्टी ग्लास चाहिए अगर मुझे, तो फ्रॉस्टी ग्लास भी यहाँ पर मिल जाता है, तो फ्रॉस्ट ग्लास। तो मैं यहाँ पर फ्रॉस्ट ग्लास में चेंज करने वाला हूँ अभी फ़िलहाल इसको। तो मैं पहले इसको जो भी ग्लासेस है उसको मैं करता हूँ पिक के मटेरियल को, के ग्लासेस के मटेरियल को मैंने पिक किया यहाँ पर, ये वो ग्लासेस के मटेरियल यहाँ पर है ऐसे इस टाइप के, ठीक है। तो अभी मैं इसके ग्लासेस के मटेरियल को रिप्लेस करूँगा अपने ये इस मटेरियल से, ठीक है, फ्रॉस्टी वाले ग्लास के मटेरियल से। तो पहले मैं इसको रख लेता हूँ यहाँ पर असाइन मटेरियल, और मटेरियल एडिटर में स्लॉट में लेके आ जाता हूँ क्लिक करके। अभी यहाँ पर स्लॉट में आ जाएगा ये वाला मटेरियल।
ठीक है, ये अभी स्लॉट में आ गया है, काफ़ी फ्रॉस्टी ग्लास है तो इसलिए काफ़ी डार्क दिख रहा है, काफ़ी फ्रॉस्टी ग्लास है इसकी वजह से। तो अभी इसको करते हैं हम लोग कॉपी, फिर इसको कर देता हूँ इस पर रिप्लेस। तो जितने भी जहाँ पर भी ग्लास अप्लाई है तो सब में ये मटेरियल अप्लाई हो जाएगा फ्रॉस्टी ग्लास वाला। ओके, सब में फ्रॉस्टी ग्लास अप्लाई हो गया है। अभी बोलोगे ग्लास को अभी मैं सेलेक्ट कैसे करूँ, तो ग्लास को हमने मैनुअली करना पड़ेगा सेलेक्ट पहले। सिर्फ selection option select control press करके सेलेक्ट कर लेता हूँ सब जितने भी ग्लासेस हैं। ध्यान देना कि ग्लासेस में आपने चेंज किया तो ग्लासेस पे ही सिलेक्ट होना चाहिए। गलती से कुछ और भी सिलेक्ट होगा तो वो भी बेकार का रेंडर करने लगेगा। इसलिए जाके इस तरह के काम के लिए पहले एक ग्रुप बना लेना चाहिए ग्लासेस का अलग से ग्रुप, एंड तो फिर इसको सिलेक्ट करने में काफ़ी आसानी होगी। जैसे कि मुझे अभी यहाँ पर मैनुअली करना पड़ रहा है कि मैंने ग्रुप नहीं बनाया हूँ, तो इसकी वजह से मेरे को इसको मैनुअली सेलेक्ट करना पड़ रहा है। ठीक है, अभी इतना काफ़ी है। ये मैंने ग्लासेस को सिलेक्ट कर लिया एंड ओके डन। तो अभी मैं क्या करूँगा, अभी रेंडर करके देखते हैं कि क्या इफ़ेक्ट आता है इससे, क्या लुक आता है। और पहले तो हम लोग चलते हैं अपने रेंडर में, तो यहाँ पर चेक कर लेना है, पहले ध्यान से चेक करना है हम लोग का उधर पे सिलेक्टेड रेंडर पे सिलेक्टेड है क्या नहीं, तो वो ध्यान दे देना है। ठीक है, इस पे मार्क है, यानी कि जो हम लोग ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके रखेंगे उसी पार्ट को वो रेंडर करेगा। अगर इधर पे हम लोग नन रखते हैं तो डिफ़ॉल्ट जैसा हम लोग करते हैं रेंडर, डिफ़ॉल्ट वैसे ही सबके सबको रेंडर करेगा, और सिलेक्टेड पे करेंगे तो ये सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट पे रेंडर करेगा। और इसको करते हैं रेंडर, काफ़ी ईजी हो जाता है, जितना हम लोग को चाहिए सिर्फ उतना ही रेंडर करें तो ये काफ़ी ईजी हो जाता है हमारे लिए, ताकि जाके हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो हम लोग को ग्लासेस का ही रेंडर चाहिए तो ग्लासेस का ही रेंडर आ जाएगा। ये देखो फ्रॉस्टी ग्लास दिख रहा है, ठीक है, तो ग्लासेस का ही रेंडर आ जाए तो उसके लिए ही काफ़ी बेस्ट होता है ये ऑप्शन कि हम लोग ये यूज़ करें जो होता है मार्क्स, रेंडर मार्क्स सेलेक्टेड का ऑप्शन का यूज़ करें। तो फिर अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए, और अगर आपको ये सिगर शेडर मटेरियल चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे ग्रुप में ज्वाइन होके, ठीक है, वहाँ से मेरे को मैसेज कर सकते हो आपको सिगर शेडर मटेरियल चाहिए, ठीक है। तो फिर उस टाइम पे हम लोग डिसाइड करेंगे जो भी रहेगा।
तो समझ लेंगे। तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए ताकि वो भी जान सके कि हम लोग इस तरह से जो रेंडर मार्क्स सेलेक्टेड का ऑप्शन आता है हमारे render Setting में, उसको हम लोग कैसे यूज़ कर, कर उसको हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से हम लोग के रेंडर को काफ़ी फास्ट बना सकते हैं, यानी कि जो वर्किंग है वो हम लोग का फास्ट बना सकते हैं ताकि हम लोग को पूरा रेंडर ना करना पड़े। जितनी सिलेक्टेड पार्ट है जिसमें चेंजेस करने हैं उधर पे ही हम लोग उसको रेंडर कर सकें।
इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो फिर मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।